दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बेली फैट कम करने के लिए एक बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक ड्रिंक के बारे में बताने वाला हूँ। बेली फैट यानी आपके पेट और कमर के आसपास जमा जो फैट होता है, इसको बेली फैट बोलते हैं और ये वो फैट है जो कि आपकी बॉडी में सबसे पहले बढ़ना शुरू होता है और सबसे ज़्यादा मुश्किल से ये कम होता है। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज ये ड्रिंक जो आपको मैं बताने वाला हूँ, ये आपको इसी बेली फैट को बहुत ही आसानी से कम करने में हेल्प करने वाली है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha. सबसे पहले आइए जानते हैं कि इस ड्रिंक को बनाने के लिए हमें किन किन ingredients की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों, हमारी ये Morning Drink है, ये बेसिकली हमने चार अलग अलग ingredients की मदद से बनाई है। इसमें आपको पहली चीज़ चाहिए ज़ीरा, दूसरी चीज़ है अदरक, तीसरी चीज़ है नींबू और चौथी चीज़ है शहद। ये चारों ही ingredients दोस्तों हमने बहुत ही सोच समझ कर चुने हैं और ये सभी वो ingredients हैं जिनके अंदर ज़बरदस्त आयुर्वेदिक गुण तो हैं ही, साथ साथ ये सब के सब साइंटिफिक स्टडीज़ पर भी बेस्ड हैं, उसके द्वारा भी प्रूवन है। तो सबसे पहले बात करते हैं ज़ीरे के बारे में। दोस्तों, आयुर्वेद के अकॉर्डिंग ज़ीरा हमारी बॉडी में तीनों दोषों को यानी वात, पित्त और कफ को बैलेंस करने का काम करता है और हमारे खाने को ये डाइजेस्ट करने में भी मदद करता है। वहीं अगर हम मॉडर्न साइंस की बात करें तो इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो कि हमारे मेटाबॉलिक रेट को बढ़ा देते हैं, जिससे एक्सेस बेली फैट जो है वो धीरे धीरे कम होने लगता है। दूसरी चीज़ जो इसमें हमने ली है वो है अदरक। अदरक भी डाइजेशन में हेल्प करता है और पेट में गैस और पेट के फूलने की शिकायत को कम करता है। इसके साथ साथ अदरक बॉडी में थर्मोजेनेसिस भी करता है, यानी बॉडी के अंदर हीट को भी पैदा करता है, जिससे कैलोरीज बर्न होती हैं और बॉडी फैट धीरे धीरे घटने लगता है। कुछ रिसेंट स्टडीज़ में ये बात भी सामने आई है कि अदरक में पाए जाने वाला जिंजरॉल नाम का जो कंपाउंड होता है, ये वेट लॉस करता है और वेस्ट टू हिप रेशियो को कम करने का काम करता है। तीसरी चीज़ है दोस्तों नींबू। आयुर्वेद में मानते हैं कि नींबू बॉडी के अंदर अग्नि को बढ़ाता है, जिससे मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है और वेट लॉस होता है। वहीं अगर हम साइंटिफिक बात करें तो नींबू में विटामिन सी बहुत ज़्यादा पाया जाता है, जिससे इम्यून फंक्शन हमारा इंप्रूव होता है और वेट लॉस में भी मदद मिलती है। हमारा जो आजकल लास्ट इंग्रेडिएंट है दोस्तों वो है शहद, यानी कि हनी। शहद के अंदर आयुर्वेद में मानते हैं कि योगवाही गुण होते हैं। योगवाही का मतलब है कि वो चीज़ जो कि दूसरे पोषक तत्वों को हमारी सेल्स के अंदर पहुंचाने का काम करती है, कैरियर का काम करती है। इसके साथ साथ स्टडीज़ ये भी बताती हैं कि अगर हम प्रोसेस्ड शुगर को हनी से रिप्लेस कर दें तो हमारी बॉडी फैट जो होता है वो धीरे धीरे कम होने लगता है। तो अब आप अच्छी तरह जान गए हैं दोस्तों कि इन चारों ingredients को हमने क्यों चुना है और ये कैसे कैसे आपके अंदर काम करते हैं, कैसे आपका वज़न घटाते हैं। अब आइए जानते हैं कि इस होम रेमेडी को बनाने का तरीका क्या है। दोस्तों, इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले दो कप पानी लेना है और इसमें एक टीस्पून ज़ीरा और एक टीस्पून कसा हुआ अदरक डाल के 10 मिनट तक खूब अच्छी तरीके से आपको उबालना है।
जब ये दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से उबल जाएं, पक जाएं, तो इसके बाद इस पानी को आप छान लीजिए और ठंडा होने के लिए रख दीजिए। जब आपका ये पानी हल्का गुनगुना रह जाए, ठंडा सा हो जाए, तो इसमें आप आधे नींबू का रस और एक टीस्पून शहद डालिए और इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से आप मिला लीजिए। लीजिए, आपकी Ayurvedic fat burning morning drink तैयार है। इस ड्रिंक को आप रोज़ाना सुबह सुबह खाली पेट पिएं और इसको पीने के बाद एक घंटे तक कोई भी और चीज़ ना खाएं और ना ही पिएं। ऐसा करने से क्या होगा कि इस ड्रिंक के जो ingredients हैं वो आपकी बॉडी में अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो सकेंगे और अपना काम शुरू कर सकेंगे। इस ड्रिंक से अगर आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिजल्ट्स लेना चाहते हैं तो इसके साथ एक हेल्दी बैलेंस्ड डाइट लेना और रेगुलर एक्सरसाइज करना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये ड्रिंक जो है दोस्तों, ये सभी प्रकृति के लोगों को आमतौर पे सूट कर जाती है, लेकिन इसको पीकर हो सकता है कि आपकी बॉडी में हल्की फुल्की सी हीट जैसी आपको महसूस हो। अगर इस तरह की हीट हल्की फुल्की आपको अपनी बॉडी में महसूस होती है इसे पीने के बाद, तो ये बिल्कुल एक नॉर्मल चीज़ है और इससे आपको बिल्कुल भी कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको इस ड्रिंक को पीने से कोई प्रॉब्लम होती है, मान लीजिए बॉडी में बहुत ज़्यादा गर्मी आपको महसूस होने लगे, या इसको पीने के बाद आपको घबराहट होने लगती है, या आपको जो है वो पसीने आने लगते हैं, तो ऐसे केस में आपको सबसे पहले क्या करना है, इसके सभी ingredients की जो डोज है उसको आधा कर देनी है। इसके बाद आप देखिए इसको ट्राई करके, अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम हो रही है तो इसका मतलब है कि ये ड्रिंक आपको सूट नहीं कर रही है, आपकी बॉडी की प्रकृति ज़्यादा ही गर्म है। ऐसे में आपको ये ड्रिंक जो है वो इस्तेमाल नहीं करनी है। इसके अलावा अगर आप कोई प्रेग्नेंट लेडी हैं या फिर लैक्टेटिंग मदर हैं तो उस केस में भी आपको ये ड्रिंक इस्तेमाल नहीं करनी है। सिर्फ इन दो तीन कैटेगरीज के अलावा बाकी सभी लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको इसको लेने से नहीं आएगी। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर भी कीजिए। दोस्तों, हमारी वीडियोस को लाखों लोग देखते हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो सब्सक्राइब करते हैं। तो अगर आप हमारी वीडियोस को देखते तो हैं, पसंद तो करते हैं, उससे नॉलेज भी गेन करते हैं, लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है और आपके सब्सक्रिप्शन से हमारे इस चैनल को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन भी मिलता है और ग्रो करने का मौका भी मिलता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके मन में कोई शंका है, कोई सवाल है या आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आप सभी लोगों के कमेंट्स को पढ़ता हूं और कोशिश करता हूं हर एक कमेंट का रिप्लाई करने की। इसी के साथ आप चाहें तो मेरे को इंस्टाग्राम के ऊपर भी आप फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। इस इंस्टाग्राम आईडी के ऊपर, अपने इंस्टाग्राम हैंडल के ऊपर हम लोग रोज़ाना तरह तरह के हेल्थ टिप्स वगैरह आपको रोज़ाना देते रहते हैं, तो वहाँ भी आप हमें ज़रूर फॉलो करें। चलिए, इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.